नमस्कार मेरा नाम है वैभो और आप देख रहे हैं नियोस पियार ये कोई नई बात नहीं है कि बिहार में अपराधी और अपराध ये दोनों नाम एक दूसरे के सामने लगातार आए दिन खबरों में बने रहते हैं ऐसा ही कुछ मुंगेर में हुआ जहां पर एक भाई और एक बहन मिलकर हतियारों का सिंडिकेट चला रहे थे हतियारों के जखीरा को मुंगेर पुलिस ने और स्टीफ की टीम ने मिलकर जब्त किया है मुंगेर के एस्पी ने इस पर भयान दिया है कि जब भी हमें ऐसी कोई खबरे मिलती हैं तो हम उस पर तुरित कारवाई करते हैं लेकिन ये भाई बहन का सिंडिकेट ये हतियारों का जखीरा ये दिखलाता है कि बिहार में अप राधियों का अभी भी बोल बाला है 13 पिश्टल और 100 कार्टूस के साथ HDF की टीम ने और जिला पुलिस की टीम ने इन दोनों को पकड़ लिया धर दबोचा और उसके बाद इन्हों ने उनसे जब पूस्ताच की तो पता चला कि पूरे मुंगेर में इनका सामराज फैला हुआ है मुंगेर पुलिस ने लगातार छापे मारी करते हुए खड़कपुर जील समेत मुंगेर के अन्य इलाकों में भी अपराधियों को धर्जबूचा है और अभी भी लगातार छापे मारी स्क्रम में चल रही है यह मुंगेर एस्पी है जो आपके कैमरा स्क्रीन पहना आए सुनते हैं क्या कहते हैं मुंगेर के एस्पी जगुनात रड़ी तो उनके हां सभी हतियार और दोली और इनिगन ट्रेक्री जो होता है समान बरामाद हुआ तो हमारे ट्टी मुंग सब मिलके अच्छा पांकिया उसको रिवार दी किया जाएगा तो एक मामला सामने आया कि भाई बहन मिलके ये सिंडीगेट चलाते थे इलिगल उपेंस को से क्या करना है तो हम लोग जांच कर रहे हैं तो अपने अपस में रिस्तेदार जो जांच कर रहे हैं कि देखके क्यों को मूबाइल जो निला है उसके भी सब्सक्राइब तो इसक सब्सक्राइब तो यह थी मुंगेर की कहानी जहां पर एक भाई और बहन मिलकर किस तरीके से अवैद कारूबार को फला फुला रहे थे और मुंगेर अस्पी के साथ स्टीफ की जो टीम है उन्होंने इन दोनों को धर्दवचा बाकि इस कबने कोई भी नहीं अपडेट आता रहेगा कैमरामैन हीरालाल के साथ वह पांडे न्यूस पी आर पटना कर दो पांडे बाता रहे नहीं आर रहे पांडे भी आरीके साथ से आर पर बाता रहे पांडे आर पांडे नहीं आर